सबसे पहले याद लेता हूँ हमने कौन कौन से फॉर्मूले कर लिए थे और कौन सा हमने एक केस पढ़ लिया था। हमने कल की क्लास में केस पढ़ा था एंगुलर प्रोजेक्शन का, कि जिसमें हम एक हम्म, अगर हम पार्टिकल को किसी एक एंगल पे थ्रो कर रहे हैं तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया था। सबसे पहले हमने फॉर्मूला कर लिया था मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला, कि हाइट वर्टिकल वेलोसिटी की वजह से हो रही है, तो हमारे पास फॉर्मूला होगा u square sine square theta divided by two g. मतलब मैं इसको लिख सकता हूँ u y square divided by two g. उसके बाद हमने फॉर्मूला किया था टाइम ऑफ फ्लाइट का। Time of flight again it is due to the vertical velocity, ये भी वर्टिकल वेलोसिटी की वजह से ही होगा। तो जब तक वर्टिकल वेलोसिटी सेम होगी, टाइम ऑफ फ्लाइट हर एक पार्टिकल का सेम ही आएगा। तो इस केस में हम फॉर्मूला लिख सकते हैं two u y by g. तीसरा हमने किया था हॉरिजॉन्टल रेंज का। हॉरिजॉन्टल रेंज जो हो रही है वो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी की वजह से हो रही है, तो you x into T, एक और फॉर्मूला आ गया था u square sine two theta divided by g, और एक last formula two u x u y divided by g. एक next formula velocity at any instant, इसका फॉर्मूला क्या है सबको याद है? Velocity at any instant,
Yes sir.
Under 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 root u square cos square theta minus u square sine square theta minus uh, plus uh, minus g square t square.
very good, yes very good Sneha, that becomes u sin theta minus gt whole square. ये फॉर्मूला हो गया वेलोसिटी एट एनी इंस्टेंट। उसके बाद मैंने आपको कुछ रिलेशंस डिराइव कराए थे, रिलेशंस कैलकुलेट करवाए थे फॉर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, कि जब भी एंगल थीटा होगा और 90 माइनस थीटा होगा, तो अगर हम कभी भी टाइम ऑफ फ्लाइट का रेशियो निकाल रहे हैं तो टाइम ऑफ फ्लाइट का रेशियो आएगा टेन थीटा के बराबर। अगर हम हाइट्स का रेशियो निकाल रहे हैं तो हाइट का रेशियो आएगा टेन स्क्वायर थीटा के बराबर। और अगर हम कभी भी रेंज का रेशियो निकाल रहे हैं तो रेंज का रेशियो हमेशा वन आएगा, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के लिए रेंज हमेशा सेम रहता है। और एक बस लास्ट रिलेशन कि अगर आप कभी भी आर और एच के बीच का रिलेशन फाइंड करोगे so R will be always equals to four h cot theta. I hope यहां तक सबका रिवाइज होगा बिल्कुल।
Yes.
Done.
Yes.
Sir.
Yes.
Yes, sir.
Equation of trajectory भी हमने की थी, इसी पे क्वेश्चन से स्टार्ट करूँगा। Y equals to x tan theta into one minus x by r और इसी पे हमने लास्ट क्लास में एक लास्ट क्वेश्चन किया था। तो जरा एक और क्वेश्चन ट्राई करो ताकि मेरे को पता चल जाए भाई किस किस का बहुत अच्छे से रिवाइज्ड है। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक पोल है जिसकी हाइट हमें कैलकुलेट करनी है। ये एक पोल है जिसकी हाइट हमें कैलकुलेट करनी है। पोल से ये वाला डिस्टेंस गिवन है कि पोल से ए डिस्टेंस दूर पे हम एक बॉल को थ्रो कर रहे हैं at an angle of 45 degree. मैंने किसी एक बॉल को थ्रो किया at an angle of 45 degree, ये बॉल पोल के बिल्कुल टॉप को बस टच करके दूसरी साइड गिर रही है। दूसरी साइड कितनी दूर जाके गिर रही है? दूसरी साइड का भी डिस्टेंस मेरे को गिवन है कि ये वाला डिस्टेंस है बी। एक बार क्वेश्चन पूरा रिपीट कर रहा हूं, चेक कर लो। हमें एक पोल गिवन है, उसकी हमें हाइट फाइंड करनी है। पोल से ए डिस्टेंस दूरी पे हमने एक बॉल को फेंका at an angle of 45 degree, ये बॉल पोल के टॉप को टच कर कर दूसरी साइड गिर रही है at a distance of B. तो तुम्हें कैलकुलेट करके बताना भैया what is the height of the pole. Try करो एक बार, what is the height of the pole. तो बताओ इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे आप सब लोग?
Equation of trajectory.
Equation of trajectory, very good Sahil, equation of trajectory use करेंगे। मेरे को y, मेरे को हाइट निकालनी है, वेयरएज मेरे को x distance given है। x की वैल्यू कितनी है इस केस में?
A.
A, कि हम a distance दूरी पे बॉल को फेंक रहे हैं।
A. A.
मेरे को एंगल भी गिवन है 45 डिग्री, और अगर तुम सही से नोटिस करो तो हमें रेंज भी गिवन है। क्या रेंज है इस केस में? रेंज मतलब टोटल हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। तो total
A plus
A plus B.
horizontal distance कितना है? A plus B, very good भाई। तो सब कुछ तो गिवन है, x given है, एंगल गिवन है, r की वैल्यू गिवन है, बस हमें y की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, वो हमें मिल जाएगी हाइट। तो चलो सब लोग कैलकुलेट करके आंसर बताओ।
Sir, A B upon A plus B.
Very good, A B upon A plus B. चलो सब फटाफट साथ में कैलकुलेट करते हैं। मैं सीधे सीधे फॉर्मूला यूज करूँगा, x that is a tan theta मतलब tan 45 degree into 1 minus x की value a divided by r जो कि होता है a plus b. Tan 45 degree होता है 1, तो ये हो जाएगा a into a plus b, LCM लेके सॉल्व करूँगा minus a by a plus b. इस पूरे को सॉल्व कर लो तो आपके पास फाइनल आंसर आ गया a b by a plus b.
भाई किसी को कोई दिक्कत हुई इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में?
No sir.
बिल्कुल बढ़िया बढ़िया, सिंपल क्वेश्चन था, बिल्कुल बढ़िया।
Sir.
तो चलो अब आगे बढ़ते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट केस हमें पढ़ना है हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन का, वो भी बिल्कुल सिंपल ही है। तो let's start our next case, horizontal projection. इसमें भी हम उसी तरीके से पढ़ेंगे जैसे हमने एंगुलर प्रोजेक्शन का पढ़ा था, कि हम एक डिफरेंस कॉलम ड्रॉ कर लेंगे कि हमें क्या-क्या चीजें गिवन है, क्या-क्या चीजें पता है along X axis and along Y axis. Horizontal projection में क्या हो रहा है कि हमें ऑलरेडी हाइट गिवन है कि मैं इस पर्टिकुलर हाइट से किसी भी ऑब्जेक्ट को बिल्कुल स्ट्रेट थ्रो कर रहा हूं, हॉरिजॉन्टल थ्रो कर रहा हूं किसी एक वेलोसिटी you से, तो ये बॉल एक पैराबोलिक पाथ लेगी और ये पैराबोलिक पाथ लेके नीचे ग्राउंड पे गिर जाएगी। तो डिफरेंस कॉलम ड्रॉ कर लेते हैं कि क्या-क्या हो रहा है अलोंग एक्स एक्सिस और क्या-क्या हो रहा है अलोंग वाई एक्सिस। तो मेरे को बताओ what is the initial velocity along X axis and along Y axis. चलो बताओ हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में इनिशियल वेलोसिटी कितनी है?
U.
You, very good, क्योंकि जो भी ये वेलोसिटी गिवन है ये तो मैंने बिल्कुल सीधा फेंका है, तो मतलब ये बिल्कुल एक्स डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में है। तो vertical horizontal, uh, initial vertical velocity कितनी गिवन है?
Zero.
Zero, very good, क्योंकि डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है। अब मुझे पता है डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में हमेशा ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, तो मतलब वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होगी और वो कितनी होगी?
G.
Minus G.
Minus G. Minus sign मैंने आपको कल ही बताया था, माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है कि हमेशा डाउनवर्ड्स लग रही है ग्रेविटी, डाउनवर्ड्स के लिए हमेशा नेगेटिव। क्या एक्स एक्सिस में कोई एक्सेलरेशन होगी?
No sir.
X
No sir.
No sir.
Axis में कोई एक्सेलरेशन नहीं होगी क्योंकि कोई फोर्स नहीं लग रहा है।
No sir.
तो अगर यार एक्स एक्सिस में कोई भी एक्सेलरेशन नहीं लग रही है तो मतलब जो हमारी वेलोसिटी होगी वो कांस्टेंट होगी, और जब भी वेलोसिटी कांस्टेंट होगी हम एक ही फॉर्मूला यूज करेंगे, velocity is equals to displacement by time. लेकिन इधर केस में क्या हो रहा है, हमारे पास एक्सेलरेशन है, तो अगर मेरे को कुछ भी कैलकुलेट करना है तो इधर मेरे को इक्वेशंस ऑफ मोशन ही यूज करनी पड़ेगी। तो अगर मैं किसी भी एक पॉइंट की बात करूं कि सपोज मेरा जो पार्टिकल है वो पॉइंट पी पे पहुंच गया है, तो मेरे को बताओ पॉइंट पी पे पार्टिकल के पास कितनी वेलोसिटीज होगी?
दो।
दो वेलोसिटीज होगी। एक तो होगी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो हमेशा कांस्टेंट रहेगी, और एक होगी वर्टिकल वेलोसिटी जो चेंज होती रहेगी टाइम के अकॉर्डिंग, जो हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी। और हमने लास्ट क्लास में ही सीखा था वर्टिकल वेलोसिटी कैलकुलेट करने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे V Y is equals to U Y plus A Y into T. जो भी टाइम मेरे को गिवन होगा उस टाइम के अकॉर्डिंग मैं अपनी फाइनल वेलोसिटी कैलकुलेट कर लूंगा।
सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं what is the displacement along the x axis, X axis में जो ये डिस्प्लेसमेंट हुआ है हम उसको क्या कंसीडर करते हैं?
R.
Are, बिल्कुल बढ़िया, ये हो जाएगा पॉजिटिव are क्योंकि राइट हैंड साइड हुआ है।
R.
लेकिन भाई what is the displacement along Y axis, Y axis में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ है?
H.
Zero.
H.
Zero नहीं हुआ आपकी बार, क्योंकि अब पिछला वाला केस जो हमने कल पढ़ा था उसमें अगर आप ध्यान दो, मैंने ग्राउंड से फेंका और बॉल वापस ग्राउंड पे आई, तो उस केस में डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया। लेकिन इधर तो मैंने ग्राउंड से थोड़ी फेंका, इधर तो मैंने बिल्डिंग की हाइट से फेंका है, तो इधर जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो एच होगा। एच क्यों होगा? Because ball ने ऊपर से लेके नीचे तक, यहां तक का डिस्टेंस कवर किया है वर्टिकल डायरेक्शन में। अब मेरे को ये बता दो, ये प्लस एच लेना चाहिए या माइनस एच लेना चाहिए?
Minus
Minus H.
Minus.
Minus H, क्योंकि वो नीचे की तरफ है। क्या ये डिफरेंस कॉलम बिल्कुल क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
या हाँ बोलो, किसी को डाउट लग रहा था, किसी ने कुछ पूछा?
Yes sir.
चलो, तो डेरिवेशन नहीं करनी है, सीधे सीधे फॉर्मूले पे आते हैं। इसमें बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है। क्या क्या कैलकुलेट करना है? टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करना है, दूसरा क्या कैलकुलेट करना है, बस मेरे को रेंज कैलकुलेट करनी है, और तीसरा आपको अब अच्छे से आता ही होगा, velocity at any instant calculate करने को होगा। इसमें ये तीन चीजें कैलकुलेट करनी है। टाइम ऑफ फ्लाइट मैंने आपको बता ही दिया कि टाइम कौन से कंपोनेंट की वजह से आता है, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल?
Vertical.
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 Vertical. तो इधर जो हाइट होगी वो हमें जो डिस्प्लेसमेंट लेना है वो वर्टिकल लेना है, और फॉर्मूला होगा root two H upon g. क्या किसी को कैलकुलेट करके दिखाने है क्या कि ये फॉर्मूला कैसे आया है?
No sir.
बढ़िया। सिमिलरली रेंज होता है हॉरिजॉन्टल की वजह से, तो रेंज के लिए आप लिख सकते हो you x into T. तो you x की वैल्यू हमारे पास है यू, और हमारे पास टी की वैल्यू है two H upon g root में, तो हमारे पास रेंज का फॉर्मूला भी आ गया u into root two H upon g.
Yes.
Velocity at any instant calculate करना है। Velocity at any instant calculate करने के लिए हम क्या करेंगे भाई, हमें we x calculate करना है पहले तो, लेकिन मेरे को पता है we x तो हमेशा कांस्टेंट रहेगा जिसकी वैल्यू u के बराबर है। और अगर मेरे को वी वाई कैलकुलेट करना है तो मेरे को इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करनी पड़ेगी। तो अगर मैं इक्वेशन ऑफ मोशन यूज करूं तो यू वाई की वैल्यू थी जीरो, बचा ए वाई, ए की वाई की वैल्यू माइनस जी और टी की वैल्यू क्वेश्चन में आपको गिवन होगी, तो इससे मेरे को वी वाई की वैल्यू मिल गई। तो we at any instant मतलब we net की वैल्यू कैसे कैलकुलेट होगी? कल ही मैंने आपको बताया था, रिजल्टेंट वाला फॉर्मूला यूज करोगे, उसमें two A B cos theta वाला टर्म कट जाएगा। क्यों कट जाएगा?
Cos 90 zero.
Cos 90 zero होता है। तो बस हमारे पास बचेगा v x square plus v y square और we x की वैल्यू u है, वी वाई की वैल्यू माइनस जी टी है इस केस में। बस इसी का स्क्वायर करके स्क्वायर रूट कर देंगे तो हमारे पास वेलोसिटी एट एनी इंस्टेंट आ जाएगा। इस केस में बस ये तीन फॉर्मूले ही हैं, that's it, और कुछ भी नहीं है ज्यादा। तो ये लो, दोनों स्लाइड्स लिख लो, कोई डाउट हो तो पूछ लो। हर्ष क्लियर है आपको?
Yes sir.
बढ़िया। नितिन?
Yes sir.
चलो। पायल? जैसे सबका नोट डाउन हो जाए यार मेरे को बता देना, मैं आगे कंटिन्यू कर दूंगा।
हो गया।
हो गया? गुड आर्यन, बढ़िया।
हो गया।
चलो फिर आगे बढ़ते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन, सादा सा क्वेश्चन। ये हमें हाइट गिवन है कि ये हाइट है 20 मीटर्स। इस 20 मीटर की हाइट से मैंने एक बॉल ली है और उसको बिल्कुल स्ट्रेट थ्रो किया है। कितनी वेलोसिटी से स्ट्रेट किया, थ्रो किया है? 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से थ्रो किया है। नीचे हमारे पास बहुत सारी कार खड़ी हैं बिल्कुल लाइन से। तो ये सपोज अज्यूम कर लो कि हमारे पास कार खड़ी है बहुत सारी लाइन से, ऐसे कंटिन्यूअस कार्स खड़ी हैं। हर एक कार की मेरे को लेंथ गिवन है। हर एक कार की लेंथ कितनी है? सपोज हर एक कार की लेंथ है 4 मीटर्स। तो तुम्हें बताना है बस सिंपल सा क्वेश्चन कि ये बॉल कौन से नंबर की कार को हिट करेगी। क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं। हमने एक बिल्डिंग ली 20 मीटर्स की हाइट की, उससे हमने बॉल को थ्रो किया हॉरिजॉन्टली, कितनी वेलोसिटी से? 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से। नीचे लाइन से कार खड़ी है, हर एक कार की लेंथ 4 मीटर्स है। आपको बताना है कि ये बॉल कौन सी कार पे जाके गिरेगी। तो मतलब आपको क्या कैलकुलेट करना है इस केस में?
रेंज।
वेरी गुड। मतलब अगर आप सही से नोटिस करो, हमें अल्टीमेटली रेंज कैलकुलेट करना है। तो बस फॉर्मूला यूज करो और कैलकुलेट करो।
थर्ड नंबर पर।
थर्ड नंबर पे आ रहा है सुशांत, चलो चेक करेंगे। तो रेंज का फॉर्मूला हमें पता है, रेंज का फॉर्मूला होता है u into root two h upon g. इसमें तो और कोई फॉर्मूला है ही नहीं, बस ले देखिए यही फॉर्मूला है। U की वैल्यू गिवन है 5, 2 इंटू एच की वैल्यू गिवन है 20 डिवाइडेड बाय, मैंने आपको क्या रखा है फिलहाल के लिए ग्रेविटी हमेशा 10 ही ले लिया करो, तो ग्रेविटी 10, तो मेरे पास आ जाएगा रूट फोर, रूट फोर मतलब हो गया हमारे पास 2, 5 इंटू टू टेन मीटर्स। तो अगर मेरे पास रेंज 10 मीटर्स आ रहा है तो मतलब ये बॉल 10 मीटर्स के डिस्टेंस पे गिरेगी। तो ये कौन सी कार पे जाके गिरेगी? थर्ड
The third.
Third.
Number के कार पे गिरेगी, थर्ड कार।
क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है?
Yes sir.
Yes sir.
ऐसे ही इस पे यार बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन ही आने
Yes sir.
Yes sir.
वाला है, तो टेंशन वाली बात ही नहीं है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमारे पास एक एयरप्लेन है जो मूव कर रहा है किसी एक वेलोसिटी से। सपोज ये एयरप्लेन है, ये मूव कर रहा है वेलोसिटी 50 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से। जब हाइट थी 30 मीटर्स, एक मिनट रुको, शायद से मैंने वैल्यूज गलत दे दी है। हाँ बिल्कुल ऐसा कर लो, इसको 30 मीटर पर सेकंड ले लो कि एयरप्लेन है जो मूव कर रहा है with a velocity of 30 metre per second और ये हाइट है अभी 50 मीटर्स। इस एयरप्लेन ने एक फूड पैकेट को ड्रॉप किया, तो तुम्हें बताना है कि ये फूड पैकेट कितनी देर में नीचे गिरेगा, मतलब टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करना है। और दूसरा आपको कैलकुलेट करना है कि ये फूड पैकेट कितनी दूर जाके गिरेगा, distance at which food packet strikes the ground, distance at which food packet strikes the ground. Question repeat कर देता हूं जिसके लिए अगर नहीं समझ में आया हो तो। एयरप्लेन मूव कर रहा है 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से।
Flight and route
चलो वेरी Good साहिल, देखते हैं देखते हैं, बाकियों को भी कैलकुलेट करने दो यार, बाकियों को भी कैलकुलेट करने दो।
time.
अभी एयरप्लेन हाइट है 50 मीटर की, उसने एक फूड पैकेट को रिलीज किया है, तो मेरे को कैलकुलेट करना है टाइम ऑफ फ्लाइट और ये कितनी दूर जाके गिर रहा है।
Sir range thirty root eight meter.
आएगी सर।
चलो देखते हैं, सब अपना आंसर चैट बॉक्स में लिख के भेजो करो यार, चैट बॉक्स में। और मैं देख रहा हूँ सिर्फ दो तीन बच्चे ही हैं जो प्रॉपर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, बाकी सब बिल्कुल शांत। Vikas, Vikas Kumar, clear है आपको?
Yes sir. Sir calculate.
हो जाएगा question solve?
Yes sir.
Okay चलो गुड, वेरी गुड भाई, वेरी गुड, सबके आंसर सही आ रहे हैं। चलो तो कैलकुलेट करते हैं साथ साथ। आपको ये कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि ड्यू टू इनर्शिया जितने मेरे प्लेन की वेलोसिटी है उतने ही इस फूड पैकेट की वेलोसिटी होगी। इनर्शिया का कॉन्सेप्ट यही कहता है कि जितने हमारे इस मूविंग ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है, मूविंग ऑब्जेक्ट इधर हमारा कौन है, प्लेन, जितनी वेलोसिटी हमारे मूविंग ऑब्जेक्ट की है उतनी ही वेलोसिटी इस फूड पैकेट की होगी जिसे आपने रिलीज किया है। पलक इरेज करो, हाँ। तो इस केस में हमें क्या करना है, इस फूड पैकेट की इनिशियल वेलोसिटी मेरे को गिवन है 30 मीटर पर सेकेंड, जो कि you x की वैल्यू गिवन है। मेरे को सीधे सीधा टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करना है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट का formula root two H upon g, सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, टू इंटू वेलोसिटी की हाइट की वैल्यू 50 डिवाइडेड बाय ग्रेविटी की वैल्यू 10, ये सब रूट में, तो आपके पास टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा रूट टेन सेकेंड्स।
एक बार टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया तो सेकंड पार्ट में आपको क्या कैलकुलेट करना है? सेकंड पार्ट में आपको कैलकुलेट करना है रेंज। तो अगर आप रेंज कैलकुलेट करोगे तो formula u into time of flight, u into time of flight. तो u की वैल्यू हमें गिवन है 30, टाइम ऑफ फ्लाइट हमें गिवन है रूट टेन, बस यही आंसर हो जाएगा। इसको चाहे आगे कितना मर्जी सिंप्लीफाई कर लो।
सर 3.1 करेक्ट आंसर इसका।
3.1 नहीं, 3.1 नहीं आएगा। आप टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए कह रहे हो क्या?
Three root five.
Yes sir.
हाँ, टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए 3.1 कह सकते हो, रूट टेन थ्री पॉइंट वन होता है approximate, correct.
Yes sir.
Done done done, good Yashika. भाई आगे बढ़ चलें अगर ये भी कंप्लीट हो गया है तो।
Yes, sir.
Yes sir.
चलो बढ़िया बढ़िया।
Yes, sir. Yes.
अब यार मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ, इसको पता नहीं आपने ये पढ़ी हुई है नहीं पढ़ी हुई, इसको एक चीज याद रख लो। सपोज मैं कह रहा हूं कि ये एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट हमें गिवन है एच, और मैं तीन बॉल्स ले रहा हूं जिनको मैं अलग-अलग तरीके से ड्रॉप कर रहा हूं। बॉल ए, बॉल ए को मैंने क्या किया, एक वेलोसिटी से थ्रो किया ऊपर की तरफ, वेलोसिटी कितनी ली है मैंने यू, ये ऊपर जाएगी और फिर तब जाके ये नीचे ग्राउंड पे गिर रही है। फिर मैंने लिया बॉल बी, बॉल बी को मैंने नीचे की तरफ थ्रो किया है सेम वेलोसिटी you के साथ, ये नीचे जा रही है और ग्राउंड पे गिर रही है। और तीसरी बॉल मैंने ली है बॉल सी, इसको बस मैंने ड्रॉप किया है, इसको मैंने थ्रो नहीं किया। तो अगर मैंने इसको ड्रॉप किया है तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो। अब क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, सुनो। मैंने क्या किया, तीन बॉल्स लिए, बॉल ए को बिल्डिंग से ऊपर फेंका है you velocity से, ये बॉल ऊपर गई और वापस नीचे ग्राउंड पे आके गिर गई। बॉल बी को मैंने नीचे फेंका है सेम वेलोसिटी के साथ, और बॉल सी को मैंने ड्रॉप किया है तो जीरो वेलोसिटी। सपोज यहाँ पे टाइम है टी वन, बॉल बी ने टाइम लिया टी टू और बॉल सी ने टाइम लिया टी। तो क्या आप मेरे को रिलेशन बता सकते हो, what is the relation between T one, T two and T? क्या किसी को ये क्वेश्चन याद है? What is the relation between T one, T two and T?
T one greater than T T two.
T one greater than T two.
T one greater than T two ऐसे तो होगा, लेकिन इसका आप एक फाइनल रिलेशन याद रखना, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। डायरेक्ट रिलेशन होता है कि जो हमारा टी होगा ना, that will be equals to square root of T one T two, ये रिलेशन आएगा हमारे पास। रिपीट कर रहा हूं, जो हमारे पास ये टी की वैल्यू होगी that will be equals to square root of T one T two. क्या ये याद रखोगे या सॉल्व करके दिखाऊं?
सर याद
सर याद
सॉल्व
रखेंगे।
रखेंगे सर।
चलो बाकी अभी सॉल्व भी करके दिखा दूंगा जिसको डाउट होगा। जिसका डाउट डाउट हो किसी को भी तो मेरे को बता देना, मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ।
Yes sir.
ठीक है, अब यही क्वेश्चन क्या होगा आपके पास हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन के केस में आएगा। कैसे यही सेम क्वेश्चन हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन के केस में आएगा? देखो क्वेश्चन कह रहा है कि भैया ये एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट मेरे को गिवन है एच। मैंने क्या किया, एक पार्टिकल, एक पार्टिकल को मैंने बिल्कुल स्ट्रेट थ्रो किया, बिल्कुल स्ट्रेट थ्रो किया तो ये इस तरीके से नीचे जाके गिर गया। इसने सपोज टाइम लिया टी, ये है पार्टिकल सी। दूसरे पार्टिकल ए को मैंने क्या किया, दूसरे पार्टिकल ए को मैंने किसी एक एंगल पे थ्रो किया है। कितना एंगल पे थ्रो किया है, सपोज थीटा वन एंगल पे थ्रो किया है। कितनी वेलोसिटी से, यू वेलोसिटी से। सिमिलरली एक बॉल है बी, उसको मैंने नीचे की तरफ थ्रो किया है। कितने एंगल से थ्रो किया है नीचे की तरफ, सपोज थीटा टू। पहले चेक करो क्या क्वेश्चन समझ में आ रहा है या फिर से रिपीट करूं?
Sir repeat sir.
समझ आ रहा है।
रिपीट करना है? नहीं, चलो एक ने कह दिया रिपीट करना है तो कर देंगे भैया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ा अच्छा सा और खुला खुला डायग्राम बनाता हूं। मैंने कहा भाई सबसे पहले ऐसा करो, बॉल ए ले लो। बॉल ए को हमने क्या किया, हॉरिजॉन्टल से किसी एक एंगल पे थ्रो किया। कितने एंगल पे थ्रो किया, थीटा वन एंगल पे थ्रो किया। इसकी वेलोसिटी कितनी है, यू वन है। तो अगर आप नोटिस करो ये कैसे जाएगा, ये ऐसे ऊपर जाएगा और फिर ये बिल्कुल नीचे गिर जाएगा। तो सपोज इसने टाइम कितना लिया, इसने टाइम टी वन लिया। अब मैं दूसरी बॉल ले रहा हूं, बॉल बी। बॉल बी को मैंने ऊपर की तरफ नहीं, नीचे की तरफ थ्रो किया है, कुछ ना कुछ इस तरीके से नीचे की तरफ थ्रो किया है। तो ये बॉल नीचे गिरी, कितने एंगल पे थ्रो किया है हॉरिजॉन्टल से, ये मैंने थीटा टू एंगल पे थ्रो किया है। और कितनी वेलोसिटी से थ्रो किया है, सपोज ये मैंने you to velocity से थ्रो किया है। अब पहले चेक करके बता दो यहां तक का क्वेश्चन क्लियर है?
Yes sir.
Good.
Yes sir.
Where as मैंने जो बॉल सी है उसको कैसे थ्रो किया है, बॉल सी को मैंने एंगल पे थ्रो नहीं किया, बिल्कुल स्ट्रेट थ्रो किया है, बिल्कुल स्ट्रेट यू, और ये जाएगी इस तरीके से सीधा। इसका टाइम टी, इसका टाइम हो गया टी। अब आपको क्वेश्चन ने एक इंफॉर्मेशन दी हुई है। क्या इंफॉर्मेशन दी हुई है कि u one sine theta one की जो वैल्यू है वो u two sine theta two के बराबर है। थोड़ा सोचना क्वेश्चन को आराम से। U one sine theta one की जो वैल्यू है वो u two sine theta two के बराबर है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि find the relation between T, T one and T two. तो इसका आंसर बताओ, इसका आंसर क्या होना चाहिए?
मेरे ख्याल से सब लोग कंफ्यूज हैं।
Sir root T one T two.
Very good. इस केस में भी answer t equals to root T one T two आएगा। अब समझो कैसे, पिछला वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन सेम कैसे है। मेरे को बताओ बॉल ए की वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है? यू है, ये बात मान ली आपने।
Yes sir. Yes.
Ball B की वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है? बॉल बी की वो भी यू है। वर्टिकल मतलब वाई एक्सिस की बात कर रहा हूं। ए की वेलोसिटी u है प्लस यू ऊपर की तरफ, बी की वेलोसिटी नीचे की तरफ है माइनस यू। तो मतलब ए और बी दोनों की वेलोसिटी सेम है या नहीं है?
हम्म।
सेम है।
Yes sir.
वेयर एज बॉल सी की वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है?
सेम है sir.
जीरो।
Zero.
भाई तीनों की तीनों बॉल्स डिस्प्लेसमेंट सेम कवर कर रही है, तीनों बॉल्स के लिए जो डिस्प्लेसमेंट है वो सेम है माइनस एच। तो बस आपको ये रिलेशन याद रखना है कि जब ए और बी की वेलोसिटी सेम हो, सी की वेलोसिटी जीरो है, तीनों का डिस्प्लेसमेंट सेम है, तो इस केस में जो हमारे पास टाइम का रिलेशन आएगा वो क्या आएगा कि जो थर्ड वाली बॉल है that is time equals to root of T one T two. अब यही सेम चीज इधर एनालाइज कर लो, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है। अगर मैं आपसे पूछूं बॉल ए की, बॉल ए की वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है, तो अगर आप इस बॉल ए की वेलोसिटी को स्प्लिट करोगे, कल की क्लास में हमने सीखा था, ये हो जाएगा u one cos theta one और ऊपर की तरफ क्या हो जाएगा u one sine theta one. तो मतलब बॉल ए की जो वेलोसिटी है वाई डायरेक्शन में वो है plus u one sine theta one. Similarly अगर आप बॉल बी की वेलोसिटी देखो वर्टिकल डायरेक्शन में तो वो आ जाएगी minus u two sine theta two. और क्वेश्चन ने क्या बोला भाई, ये दोनों वेलोसिटी कैसी हैं? सेम है।
Same.
वेयर एज बॉल सी की वर्टिकल वेलोसिटी अगर आप नोटिस करो, बॉल सी की वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है? जीरो है।
Zero.
तो यार क्या ये क्वेश्चन और वो पिछला वाला क्वेश्चन सेम हुआ नहीं हुआ कि ए और बी की वेलोसिटी हमारे पास सेम है, सी की वेलोसिटी जीरो है और तीनों बॉल्स के लिए जो डिस्प्लेसमेंट आएगा वर्टिकल डायरेक्शन में वो सेम आएगा। तो जब ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो जो बॉल सी के लिए टाइम होगा वो किसके बराबर होगा? वो root of T one T two के बराबर होगा। क्या ये क्वेश्चन पूरा अच्छी तरीके से क्लियर है या नहीं यार, एक बार चेक कर लो और बिल्कुल ईमानदारी से बताओ क्लियर है या नहीं?
Yes sir. Clear है sir.
क्लियर है?
Sir. Yes sir.
Yes, sir.
बढ़िया, चलो भाई बहुत बढ़िया।
No.
तो इसको क्वेश्चन को नोट डाउन कर लो, ये यूजली आपका कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन होता है, इसको नोट डाउन कर लो और चेक कर लो बस। तो हमारा हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन भी खत्म। अब हम थोड़ा सा एक नेक्स्ट लेवल पे बढ़ेंगे जो होता है इंक्लाइंड एंगुलर प्रोजेक्शन। वो थोड़ा सा बच्चों को डिफिकल्ट लगता है बस, इंक्लाइंड एंगुलर प्रोजेक्शन।
को प्रैक्टिकल है।
माइक म्यूट रखा करो यार प्लीज।
सबका हो गया नोट डाउन? करूं आगे?
Yes.
Yes, sir.
चलो चलो, तो आ जाओ अपने लास्ट केस पे। ये हमारा तीसरा और लास्ट केस होता है इंक्लाइंड एंगुलर प्रोजेक्शन। और मैंने आपको बता ही रखा है, सबको पढ़ने का तरीका एक ही है कि आप हमेशा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में देख लिया करो क्या क्या चीजें हो रही हैं। सबको पढ़ने का तरीका एक ही है। इंक्लाइंड एंगुलर प्रोजेक्शन में क्या हो रहा है पहले तो ये समझा देता हूं कि यार हमारे पास एक इंक्लाइंड प्लेन है और इस इंक्लाइंड प्लेन का मेरे को कुछ ना कुछ एंगल गिवन होगा कि सपोज इस इंक्लाइंड प्लेन का एंगल कितना ले लूं, इंक्लाइंड प्लेन का एंगल बीटा ले लेता हूं। इस इंक्लाइंड प्लेन से मैंने क्या किया, एक पार्टिकल को थ्रो किया, ये पार्टिकल को ऐसे जाएगा और यहां कहीं ना कहीं वापस नीचे गिर रहा है। हॉरिजॉन्टल से ये पूरे जो एंगल है, या तो ऐसा करो सिर्फ ऊपर वाला एंगल ले लो, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल मैं ले रहा हूं अल्फा। कितनी वेलोसिटी से थ्रो किया पार्टिकल को, यू वेलोसिटी से थ्रो किया। तो मतलब अब जो भी एंगुलर प्रोजेक्शन हो रहा है वो एक इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर हो रहा है, तो इसलिए इसका नाम हो गया ang-, अ, इंक्लाइंड एंगुलर प्रोजेक्शन। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है, फिर से वही, हम चीजें नोट डाउन करेंगे कि एक्स एक्सिस में क्या हो रहा है और वाई एक्सिस में क्या हो रहा है। अगर मैं आपसे एक चीज पूछूं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में एंगल कितना होता है?
90 डिग्री.
90.
Thirty.
बिल्कुल बढ़िया, 90 डिग्री एंगल होता है भैया एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। अब मेरे को एक चीज बताओ, सपोज ये मैं तीन एक्सिस ड्रॉ कर रहा हूं, आपको पता है तीन एक्सिस होती हैं एक्स वाई जेड। तो मेरे को बताओ इसमें से कौन सी एक्सिस एक्स है, कौन सी एक्सिस वाई है और कौन सी जेड है?
The horizontal X.
Sir,
Horizontal X vertical
तुम एक चीज याद रखो, ऐसा कुछ नहीं होता कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस एक्स एक्सिस होती है। आप किसी को भी एक्स मान सकते हो, किसी को भी वाई मान सकते हो और किसी को भी जेड मान सकते हो।
In
जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको एक्स मान सकता हूं, इसको वाई मान सकता हूं और इसको जेड मान सकता हूं। किसी को भी एक्स, किसी को भी वाई, किसी को भी जेड मान लो, लेकिन बस एक कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होनी चाहिए। क्या कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए कि इन तीनों एक्सिस के बीच में कितना एंगल होना चाहिए? 90 डिग्री का एंगल होना चाहिए।
Ninety
बस आपको इतनी चीज याद होनी चाहिए।
two.
तो इसी चीज का बेनिफिट हम यहां उठाएंगे। हम क्या करेंगे, हम अपनी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को शिफ्ट कर लेंगे। जैसे अभी तक हम क्या कर रहे थे, अभी तक मैं इस राइट हैंड साइड वाली को एक्स मान रहा था और ऊपर वाली को वाई मान रहा था, लेकिन अब मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दूंगा। थोड़ा सा टिल्ट कर दूंगा मतलब अब मैं इसको कैसे सॉल्व करूंगा, मैं इस वाली एक्सिस को, इस वाली एक्सिस को मान रहा हूं एक्स एक्सिस, तो जो इसके परपेंडिकुलर एक्सिस आएगी ये वाली, ये वाली एक्सिस हमारे पास क्या बन जाएगी, वाई एक्सिस। मैंने बस डायग्राम को थोड़ा सा शिफ्ट कर दिया है। चेक करके बताओ क्या इसमें किसी को कोई डाउट आया?
No sir.
No sir.
अब ऐसा करने का बेनिफिट क्यों है? ऐसा करने का बेनिफिट इसलिए है क्योंकि अब ये मेरा पार्टिकल ओरिजिन से जा रहा है, एक्स एक्सिस से फेंका, वाई एक्सिस में गया और वापस ग्राउंड पे आ गया। तो अब जो भी चीजें हो रही है मैं इसको एक तरीके से एंगुलर प्रोजेक्शन बना दूंगा। तो चलो अब एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मेरे को बताओ what is the initial velocity x direction में और वाई डायरेक्शन में।
एक्स में u cos
X में u और y में।
तो अब मैं इसको स्प्लिट कर दूंगा, दो पार्ट्स में मैंने इसको स्प्लिट कर दिया, तो मुझे पता है एंगल इसके साथ बन रहा है, तो अब ये हो जाएगा u cos alpha, very good, और ये हो जाएगा हमारे पास u sin alpha.
में u theta, u cos u cos alpha, Final.
बिल्कुल बढ़िया। अब थोड़ा सोचना पड़ेगा। अब नेक्स्ट चीज क्या है, मेरे को बताओ what is the acceleration in the y direction and what is the acceleration in the x direction. ये सोचो वाई डायरेक्शन में कितनी एक्सेलरेशन लिखूं मैं?
Plus g.
G cos beta.
तो अगर आप लोग कह रहे हो माइनस जी या प्लस जी तो वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी तो इस डायरेक्शन में लग रही है, लेकिन अब ये वाली मेरी वाई एक्सिस नहीं है, अब तो मेरी वाई एक्सिस टेढ़ी हो गई है, इस तरीके से है मेरी वाई एक्सिस।
G cos
तो मैं क्या करूंगा, मैं ग्रेविटी को भी स्प्लिट कर दूंगा दो पार्ट्स में। जैसे आपने थोड़ा बहुत लॉज ऑफ मोशन में पढ़ा होगा, भाई मेरी ग्रेविटी इधर नीचे लग रही है, वाई एक्सिस की तरफ लग रही थी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो मैं इसको दो पार्ट्स में स्प्लिट करूंगा, एक पार्ट इधर आएगा और एक पार्ट इधर आएगा। अब मेरे को बताओ कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अगर सेम है, आपको ये चीज पता होनी चाहिए, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम होता है, तो ये वाला कंपोनेंट कितना हो जाएगा, नीचे वाला कंपोनेंट जी
G
G
G cos
cos beta, और ये वाला कंपोनेंट कितना हो जाएगा, जी
G sine beta.
G sine
की साइन बीटा। वेरी गुड भाई, वेरी गुड। तो अब मेरे को चेक करके बताओ वाई डायरेक्शन अगर इधर है तो वाई डायरेक्शन के अपोजिट कौन सी एक्सीलरेशन आ रही है?
G cos beta.
Sine.
Very good, ये मेरी वाई डायरेक्शन है तो इसके अपोजिट, इसके नीचे की तरफ जी कॉस बीटा आ रही है, तो आप लिखोगे जी कॉस बीटा, और ये नीचे की तरफ है तो इसलिए इसको क्या लूंगा मैं, नेगेटिव लूंगा। सब लोग चेक करके बताओ किस किस को दिक्कत है तो पूछो यार, फिर से एक्सप्लेन करूंगा।
रिपीट करो।
रिपीट, बिल्कुल यार दोस्त, बिल्कुल बिल्कुल दोस्त रिपीट करना है। अभी आप बाकी सब चीजों को भूल जाओ, मैं आपको सीधा सीधा कह रहा हूं, ये इंक्लाइंड प्लेन था, ये मेरी ग्रेविटी लग रही थी यहाँ पे। जैसे आपने लॉज ऑफ मोशन में पढ़ा होगा वेट को स्प्लिट करना, ये मेरे को एंगल गिवन है, ये एंगल होता है बीटा। अब मैं आपको क्या कह रहा हूं, आप इस ग्रेविटी को दो पार्ट्स में स्प्लिट कर दो, तो एक पार्ट इधर आएगा और एक पार्ट इधर आएगा। अगर आप सही से चेक करो, ये वाला part perpendicular to the plane होता है, इस वाले पार्ट को हम क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर टू दी प्लेन।
ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम होता है, तो एंगल किसके साथ बन रहा है? एंगल भैया परपेंडिकुलर वाले के साथ बन रहा है, तो इसलिए इस कंपोनेंट की वैल्यू कितनी होगी? जी कॉस बीटा होगी। अगर ये कॉस वाला टर्म है तो दूसरा वाला टर्म क्या बचा मेरे पास? जी साइन बीटा। अब मुझे बताओ ये वाली एक्सिस मैंने कौन सी ली थी?
G
X.
X. तो अगर मैं आपसे पूछूं x axis में एक्सेलरेशन है क्या आपकी बार?
X
हाँ, एक्स Axis में एक्सेलरेशन
Yes.
Yes sir.
है, और वो कितनी है?
G sine beta.
G
G sine beta.
G sine beta.
Very good. तो इधर लिखूंगा जी साइन बीटा, और वो नीचे की तरफ आ रही है तो इसलिए इसको माइनस में लेना पड़ेगा। अब बात करते हैं वाई एक्सिस की। भाई मेरी वाई एक्सिस इधर आ रही थी परपेंडिकुलर, इधर आ रही थी परपेंडिकुलर, तो भैया परपेंडिकुलर नीचे की तरफ एक और कौन सी एक्सेलरेशन आ रही है? जी कॉस बीटा आ रही है। तो ये जी कॉस बीटा वाई डायरेक्शन में है, तो what is the acceleration in Y direction? G cos beta, और वो नीचे की तरफ आ रही है तो इसलिए हम उसको क्या लिख रहे हैं? माइनस में लिख रहे हैं।
Minus
अब चेक कर लो, अब कोई दिक्कत?
No sir.
No sir.
no sir.
No sir.
तो यार अब तुम एक चीज ध्यान दो, अब की बार दोनों में एक्सेलरेशन आ रही है, तो अब की बार हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं होगी, वर्टिकल वेलोसिटी भी कांस्टेंट नहीं होगी। तो हम, हम तीनों केसेस में कुछ भी कैलकुलेट करेंगे दोनों केसेस में, तो हमेशा क्या यूज करनी पड़ेगी? इक्वेशंस ऑफ मोशन यूज करनी पड़ेगी। कोई फॉर्मूला इसमें याद नहीं रखना है, क्वेश्चन में जैसी सिचुएशन आएगी वैसे इसको सॉल्व करके आगे चलेंगे, कोई फॉर्मूला इसमें याद नहीं रखना। यार मेरे को ऐसा लगा नहीं आया समझ में। अगर
तो आ गया।
आ गया सर।
सबको समझ में आया ना, अच्छा सबको समझ में आया तो सारे के सारे थम्स अप दे दो। जो जो रिप्लाई कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, जो जो बिल्कुल शांत बैठे हैं वो थम्स अप दे दो। चलो भैया बढ़िया, हाँ अब सही है ना, अब आया मजा, ठीक है, बढ़िया बढ़िया भाई बढ़िया। तो इसको नोट डाउन कर लो, इस पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हाँ अंशिका बोलो, आपको क्या डाउट है? अच्छा अंशिका शायद से आपने रेज हैंड कर दिया गलती से थम्स अप की जगह। चलो तो भैया जैसे ये नोट डाउन हो जाए बता देना, एक बहुत अच्छा सा सिंपल सा क्वेश्चन करेंगे जो आया हुआ है और थोड़ा इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है।
हो गया सर।
हो गया,
हो गया।
Sir.
चलो डन डन। इसको मैं रब नहीं कर रहा हूं, आगे जिसको डाउट होगा वो इसको देख के अपना रेफर कर सकता है कि भैया ये वाई एक्सिस थी तो ये एसेलरेशन हो गई वाई एक्सिस में और ये एसेलरेशन हो गई एक्स एक्सिस में। चलो।
क्वेश्चन बस देखने में भारी लग सकता है, अदरवाइज क्वेश्चन बिल्कुल भी भारी नहीं है, सिंपल सादा क्वेश्चन है। हमारे पास दो इंक्लाइन प्लेन है, ये वाला एंगल गिवन है 30 डिग्री और ये वाला एंगल मेरे को गिवन है 60 डिग्री। ये पॉइंट ओ ले लो, suppose this is point A और ये इंक्लाइन प्लेन ओ बी। तो ओ ए एक इंक्लाइन प्लेन है, ओ बी दूसरा इंक्लाइन प्लेन है। इसका एंगल गिवन है 30 डिग्री, इसका एंगल गिवन है मेरे को 60 डिग्री। तो मेरे को बताओ इन दोनों के बीच में कितना एंगल हो गया?
Sir 90 degree.
90.
90 डिग्री। बढ़िया। क्वेश्चन क्या कह रहा है?
90।
हाँ बिल्कुल यार 90 डिग्री। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मैं इस ओबी इंक्लाइन प्लेन से एक बॉल को थ्रो कर रहा हूं बिल्कुल परपेंडिकुलरली, बिल्कुल परपेंडिकुलर थ्रो किया है मैंने। वो गई गई यहाँ पे और वो इस बी वाले पे गिर रही है, और बी वाले पे भी वो कैसे गिर रही है? बिल्कुल परपेंडिकुलरली गिर रही है। सपोज ये पॉइंट है पी, मैंने पॉइंट पी से फेंका बॉल को और वो पॉइंट क्यू पे जाके गिरी है। पॉइंट पी से परपेंडिकुलरली फेंका था और पॉइंट बी पे भी जा, कैसे जाके गिरी है? पॉइंट क्यू पे, वहां पे भी परपेंडिकुलरली जाके गिरी है। ठीक है, मेरे को इसकी इनिशियल वेलोसिटी गिवन है। इनिशियल वेलोसिटी है ten root three metre per second, ten root three metre per second. बस यही सब इंफॉर्मेशन गिवन है। अब आपको कैलकुलेट क्या करना है ये चीजें देखो। पहली चीज क्वेश्चन बोल रहा है टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करो, और दूसरी चीज वो बोल रहा है calculate the net velocity, final velocity जिससे उसने पॉइंट क्यू पे स्ट्राइक किया। बस ये दो चीजें कैलकुलेट करनी है। पहले सब लोग बस इतना चेक कर लो किसी किसी को क्वेश्चन में डाउट तो नहीं है ना, फिर आगे बढ़ जाएंगे हम। सम, मैं सम, समझा मैं दूंगा, टेंशन मत लो उस चीज की,
Sir question repeat करना है एक बार दोबारा से।
है ना। हाँ ठीक है स्नेहा, बिल्कुल। स्नेहा हमारे पास क्वेश्चन है कि हमारे पास दो इंक्लाइंड प्लेन है। जैसे इधर मैंने आपको एक इंक्लाइंड प्लेन दिखाया, लेकिन अब इधर हमारे पास दो इंक्लाइंड प्लेन है। इसका एंगल गिवन है 30 डिग्री, इसका एंगल गिवन है 60 डिग्री, तो मतलब इन दोनों इंक्लाइंड प्लेन के बीच का जो एंगल हो जाएगा वो हो जाएगा 90 डिग्री। मैंने पॉइंट पी से बॉल को थ्रो किया, ये पॉइंट पी बिल्कुल परपेंडिकुलर है ओ ए सरफेस के, ये जो सरफेस है इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर थ्रो किया है मैंने। कितनी वेलोसिटी से थ्रो किया है? टेन रूट थ्री वाली वेलोसिटी से मैंने इसको थ्रो किया है। ये गया और ये पॉइंट क्यू पे जाके गिर रहा है। पॉइंट क्यू पे जब ये बॉल गिर रही है तो वो भी बिल्कुल परपेंडिकुलर गिर रही है, और ये पॉइंट क्या लिया है मैंने? क्यू लिया है। बस आपको इतनी ही इंफॉर्मेशन गिवन है क्वेश्चन में। अब आपको कैलकुलेट क्या करना है कि इस बॉल को टोटल कितना टाइम लगा, टाइम ऑफ फ्लाइट, और दूसरा कि ये पॉइंट क्यू पे जो ये बॉल गिर रही है तो ये कितनी वेलोसिटी से गिरी, फाइनल वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है। स्नेहा, आप क्वेश्चन क्लियर है?
Yes sir.
चलो बढ़िया। बस आपको एक हिंट देता हूं, इसमें क्या करना है, फिर से वही चीज का यूज करना है। जब भी इंक्लाइंड प्लेन का क्वेश्चन आ जाए, आप अपनी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को टिल्ट कर दो और उनके बीच में एंगल 90 डिग्री बना दो। तो मैं क्या करूंगा, जो ये ओबी वाली लाइन है इसको मैं कौन सी एक्सिस बना दूं?
X.
X axis, very good. तो जो ओ ए है वो कौन सी एक्सिस बन जाएगी?
Y.
Y axis.
Y axis बन जाएगी भाई, बहुत बढ़िया, ये बन जाएगी वाई एक्सिस। तो अब तुम्हें क्या करना है, एक टेबल ड्रॉ करो फिर से वही वाला, और मेरे को बताओ क्या-क्या चीजें गिवन है अलोंग एक्स एक्सिस और क्या-क्या चीजें गिवन है अलोंग वाई एक्सिस। अब कुछ लोगों को दिक्कत आ रही होगी इस डायग्राम को समझने में, तो मैं इस डायग्राम को थोड़ा सा और सिंपल बना देता हूं। तो देखो क्या हो रहा है, ये वाली लाइन थी मेरी ओबी, सब ध्यान देना इधर भाई, ये वाली लाइन को मैं ओबी मान रहा हूं। तो जो इसके परपेंडिकुलर वाली लाइन आई थी, जो इसके परपेंडिकुलर वाली लाइन आई थी वो थी ओ ए, ओ ए। अगर आपने नोटिस किया हो, मैंने बॉल को ऐसे थ्रो किया है, तो अगर मैंने बॉल को ऐसे थ्रो किया है तो ये एक तरीके से किस टाइप का प्रोजेक्शन बन गया?
Horizontal.
Horizontal.
Horizontal projection बन गया एक तरीके से। मेरे को ये वाली वेलोसिटी गिवन है ten root three, ten root three थी जो भी वेलोसिटी है, चेक कर लेना, टेन रूट थ्री। और फिर ये बॉल बिल्कुल ऐसे गिरी है परपेंडिकुलरली, तो मेरे को बताओ what is the final velocity in the x direction. अगर बॉल बिल्कुल परपेंडिकुलर एक्स Axis पे गिरी है तो what is the final velocity in the x direction?
Zero. Zero.
Zero.
Zero. बहुत बढ़िया।
Zero.
तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, ध्यान देना। अगर मैं आपसे पूछूं you x कितना है, तो आप देख रहे हो कि जो ये वेलोसिटी है ये पूरी की पूरी एक्स डायरेक्शन में है, तो you x की वैल्यू कितनी है? Ten root three. U Y की वैल्यू कितनी है?
Zero.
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 बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। यू, यू वाई की वैल्यू जीरो, क्योंकि इस डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी है ही नहीं डाउनवर्ड्स में। सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं we x की वैल्यू कितनी है, तो फाइनल वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में है ही नहीं, क्योंकि ये तो पूरी की पूरी वाई डायरेक्शन में जाके गिरी है। और मेरे को we x की वैल्यू, सॉरी वी वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, which is nothing but equals to V Q. Similarly आप सोच के बताओ what will be the acceleration in the x direction and what is the acceleration in the y direction. अब ये कैसे कैलकुलेट करोगे? मैंने आपको बता ही रखा है कि ये अगर आपकी ग्रेविटी है तो इसको आप स्प्लिट कर दो दो पार्ट्स में, चेक करो कि एक्स एक्सिस में कौन सी एक्सेलरेशन आ रही है और वाई एक्सिस में कौन सी एक्सेलरेशन आ रही है, चेक करके बताओ।
Sir g sine sixty x में।
Sine
वेरी गुड तो एक्स डायरेक्शन में यहाँ लिख देता हूँ एक्स डायरेक्शन में हमारे पास आ रही है जी साइन 60 डिग्री और इसमें माइनस साइन मत लगाना भूलना क्योंकि ये डाउनवर्ड्स जा रही है। सिमिलरली अगर आप ए वाई कैलकुलेट करोगे तो आपके पास आएगा minus g cos 60 degree
Three cos thirty.
60 degree 60 degree क्योंकि हम इस इंक्लाइन प्लेन के लिए कैलकुलेशन हो रही है तो ये एंगल ये वाला 60 डिग्री।
Yes, sir.
तो यार आप क्या बच्चे की जान लोगे, सब कुछ तो दे दिया, you x दे दिया, we x दे दिया, एक्सेलरेशन दे दिया, यू वाई दे दिया, वी वाई कैलकुलेट करना है, ए वाई दे दिया। तो यार अब तो कैलकुलेट कर ही सकते हो टाइम ऑफ फ्लाइट और वी क्यू की वैल्यू, तो कैलकुलेट करो। टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए आप इक्वेशन जो आपका मन करे वो इक्वेशन यूज कर सकते हो। मेरे हिसाब से जो इक्वेशन लग सकती है v equals to u plus A T वाली इक्वेशन लग सकती है, v equals to u plus A T। तो अब चाहे एक्स एक्सिस के लिए लगा लो चाहे वाई एक्सिस के लिए लगा लो, क्योंकि टाइम तो एक्सिस पे डिपेंड करता ही नहीं है, तो चाहे एक्स एक्सिस के लिए लगाओ चाहे वाई एक्सिस के लिए लगाओ। अजय आपसे हो जाएगा सॉल्व?
Yes sir.
बिल्कुल बढ़िया। अमित, अमित का रिस्पॉन्स नहीं आया। अनिकेत,
Yes sir.
चलो बढ़िया।
Time equal to two seconds.
Time equals to 2 seconds आ रहा है, बिल्कुल सही है यार, बिल्कुल सही। अ, बिल्कुल कशिश एक बार फिर से, सॉरी not कशिश, कशिका आपके लिए फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, हमारे पास इस टाइप से दो इंक्लाइंड प्लेन है। मतलब जैसे कि आपको समझाता हूँ कि ये मेरे पास एक इंक्लाइंड प्लेन है और ये ऐसा दूसरा इंक्लाइंड प्लेन है, इस तरीके से दो इंक्लाइंड प्लेन है। यहाँ से बिल्कुल परपेंडिकुलरली मैं एक चीज को फेंक रहा हूँ और वो दूसरे जगह गिर रही है, वो भी बिल्कुल परपेंडिकुलर गिर रही है। ये चीजें हो रही हैं। मेरे को कैलकुलेट करना है टाइम और मेरे को कैलकुलेट करना है कि ये कितनी वेलोसिटी से गिर रहा है, लेकिन साथ में एक कंडीशन दी हुई है क्वेश्चन में। क्या कंडीशन दी हुई है कि यहाँ से भी मैंने परपेंडिकुलरली फेंका था और जब यहाँ पे गिर रहा है तो भी परपेंडिकुलर गिर रहा है। तो परपेंडिकुलर गिरने से और परपेंडिकुलर फेंकने से क्या एडवांटेज हमें मिला, क्या फायदा हमें मिला?
अगर मैं इस डायग्राम को टिल्ट कर दूं तो वो डायग्राम कुछ ना कुछ इस तरीके से बन जाएगा कि OB मेरा एक्स एक्सिस बन जाएगी और OA मेरा वाई एक्सिस बन जाएगी। तो मैंने पॉइंट P से पार्टिकल को परपेंडिकुलर फेंका था, तो कशिका अगर आप एक चीज नोटिस करो, ये बिल्कुल हॉरिजॉन्टल फेंका है, तो मतलब जो भी ये वेलोसिटी गिवन है ये कौन सी डायरेक्शन में गिवन है, ये एक्स डायरेक्शन में गिवन है। उसके बाद पार्टिकल बिल्कुल परपेंडिकुलरली गिर रहा है, मतलब वो एक्स एक्सिस में नहीं जा रहा, वो सीधे वाई एक्सिस में नीचे गिरा। तो मतलब मेरे को वाई एक्स, एक्स एक्सिस की फाइनल वेलोसिटी पता है कि एक्स एक्सिस में जब ये जा ही नहीं रहा तो फाइनल वेलोसिटी कितनी हो गई एक्स एक्सिस में, जीरो हो गई। बाकी मैंने एक्सेलरेशन को स्प्लिट कर दिया है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग, उसके अकॉर्डिंग आप आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो चलो कैलकुलेट करते हैं साथ में, फिर से चेक कर लेते हैं, कोई डाउट नहीं हो। सबसे पहले मेरे को टाइम ऑफ फ्लाइट कैलकुलेट करना है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए मैं एक्स एक्सिस की इक्वेशन का बेनिफिट यूज करूंगा। U X, sorry, V X equals to U X plus A X into T. ऐसा क्यों कर रहा हूं? क्योंकि हमें we x और you x सबकी वैल्यू पता है। We x की वैल्यू है जीरो, you x की वैल्यू थी टेन रूट थ्री और एसिलरेशन कितना था एक्स एक्सिस में, जी साइन सिक्सटी डिग्री, तो g sine sixty degree into T. तो ये हो जाएगा ten root three is equals to g की वैल्यू टेन, साइन सिक्सटी डिग्री की value ten, root three by two और इंटू कैपिटल टी। डिवाइड कर लो, चेक कर लो क्या क्या कैंसिल हो रहा है। Root three root three cancel, ten ten cancel, तो अल्टीमेटली हमारे पास टाइम आ जाएगा, टू इधर चले जाएगा, time of flight will be equals to two seconds. क्या सबका फर्स्ट पार्ट का आंसर यही आ रहा है, time of flight two seconds?
Yes sir.
बिल्कुल बढ़िया, चलो भाई बहुत बढ़िया।
Yes sir. Yes sir.
इसके बाद दूसरा पार्ट क्या था कि हमें वर्टिकल वेलोसिटी निकालनी है फाइनल, मतलब v y is equals to u y plus a y into total time, क्योंकि मेरे को फाइनल निकालनी है। वी वाई की वैल्यू निकालनी है, यू वाई की वैल्यू जीरो थी, एसिलरेशन थी minus g cos sixty degree और टाइम ऑफ फ्लाइट हमने कैलकुलेट कर लिया, टाइम ऑफ फ्लाइट था टू सेकेंड्स। तो बस सॉल्व करना रह गया, माइनस जी की वैल्यू टेन, कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू हाफ और ये टू कट गया, तो वी वाई की वैल्यू आ गई टेन मीटर पर सेकेंड माइनस में, और माइनस साइन बस ये इंडिकेट कर रहा है कि पार्टिकल नीचे की तरफ जा रहा था, डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में था। दिक्कत है किसी को, ऐसा फील हो रहा है?
No sir.
no, चलो बढ़िया बढ़िया,
No sir.
No sir.
अरे क्या बात है, बिल्कुल बढ़िया भैया।
गुड नीरव। तो यहाँ तक हमारा angular projection, inclined angular projection, horizontal projection, ये सारे केसेस खत्म हो चुके हैं। अब बचेगा क्या? अब बचेगा हमारे पास रिलेटिव मोशन, और फिर रिलेटिव मोशन के बाद ही हम ये पढ़ पाएंगे कि अगर हम किसी मूविंग चीज से किसी पार्टिकल को थ्रो करें तो उसके लिए कैलकुलेशन कैसे करनी है। तो अब अपने नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाओ, रिलेटिव मोशन। भाई बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर मोस्टली ये मान लो एक तरीके से कि अगर मोशन इन अ प्लेन से कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन उठ के आते हैं मैक्सिमम, तो वो रिलेटिव मोशन से ही उठ के आते हैं। रिलेटिव मोशन में हम क्या-क्या चीजें पढ़ेंगे? रिलेटिव मोशन के दो तीन केसेस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है रेन मैन प्रॉब्लम्स, कि कितने एंगल पे अम्ब्रेला पकड़ना है जिससे बारिश से बच जाएं, रेन मैन प्रॉब्लम्स। और ऐसे ही दूसरा इसका नाम होता है रिवर बोट प्रॉब्लम्स, कि किसी पर्सन को बोट कितने एंगल पे स्टार्ट करनी चाहिए जिससे वो सबसे कम टाइम में रिवर को क्रॉस कर ले या बिल्कुल सीधा सीधा रिवर को क्रॉस कर ले। ठीक है,
Yes sir.
चलो
Yes sir.
Yes.
तो ऐसा करते हैं हम, है ना, अभी मोशन इन अ प्लेन को भूल जाते हैं। अब हम थोड़ा सा वन डायमेंशनल की बात करते हैं। मैं कह रहा हूं ये मैंने ड्रॉ कर दी अपनी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ये है ओरिजिन, ये पॉइंट है ओरिजिन, ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस। मैं कह रहा हूं कि कोई एक ऑब्जेक्ट है, सपोज कोई एक ऑब्जेक्ट है ए, और वो इतने डिस्टेंस पे रखा हुआ है। कितना डिस्टेंस ले लूं यहां से, इसको कुछ ना कुछ डिस्टेंस ले लेता हूं एक्स ए। सिमिलरली मेरे पास कोई दूसरा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट बी, उसको मैं ओरिजिन से कितने डिस्टेंस पे ले लूं, उसको मैं ले लेता हूं डिस्टेंस बी पे। तो यार अगर मैं अभी आपसे पूछूं कि what is the position of the object A, तो क्या बताओगे? What is the position of the object A?
X B minus X A.
नहीं शिवानी, अभी तो आपने क्वेश्चन ही नहीं सुना, आपने तो पूरा कॉन्सेप्ट ही बता दिया। मैंने क्वेश्चन बस इतना पूछा था, what is the position of object A.
Sir किस
X
sir किस
X A. X A.
तो एक बार बताओ, अब Ball की जो पोजीशन ए की है, क्या वो फिक्स है सबके लिए? भाई ए की पोजीशन सबके लिए सेम नहीं है। जैसे सपोज कोई बंदा ओरिजिन पे खड़ा है तो उसके हिसाब से बॉल ए कहीं और है, अगर कोई बंदा बॉल बी के पास खड़ा है तो उसके लिए ए की पोजीशन कोई और है। तो अगर मैं आपसे सिर्फ इतना पूछ रहा हूं कि what is the position of A, तो मतलब मैंने किसके रिस्पेक्ट में पूछा होगा? मैंने ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में पूछा होगा।
Origin.
तो अगर मैं आपसे बस इतना पूछूं what is the position of A, तो समझ जाना मतलब मैं ओरिजिन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में पूछ रहा हूं। तो ये कितना बोलोगे आप? एक्स ए बोलोगे।
X A.
Similarly अगर मैं आपसे बोलूं what is the position of B, मतलब मैं ओरिजिन के टर्म्स में पूछ रहा हूं, तो ओरिजिन से बी की पोजीशन कितनी है?
X B.
B.
लेकिन अब थोड़ा सा चेंज है। अगर अब मैं आपसे बोलूं what is the position of A with respect to B, मतलब जो पर्सन है वो बी पे खड़ा है और वो ए को देख रहा है, तो उसके हिसाब से पोजीशन कितनी होगी ए की?
B minus Minus X A.
X B minus X A.
X B minus X A.
तो अब लोग कंफ्यूज हो गए, कुछ लोग बोल रहे हैं X A minus X B और कुछ लोग बोल रहे हैं X B minus X A. अब इसमें कंफ्यूजन थोड़ी सी दूर करते हैं कि भैया पहले तो लिखना क्या है, लिखना क्या है मुझे बताओ। हमारे पास दो चीजें होती हैं, एक होता है ऑब्जेक्ट जिसको हम देख रहे हैं और एक होता है ऑब्जर्वर, मतलब जो देख रहा है। जैसे इस वाले केस में बताओ कौन ऑब्जेक्ट है और कौन ऑब्जर्वर है?
Object A, observer B है।
Very good. तो अगर मैं पहले वाला केस देखूं, हमारा ऑब्जेक्ट ए है, मैं ए को देख रहा हूं, और मेरा ऑब्जर्वर कौन है? मेरा ऑब्जर्वर ओरिजिन है, मैं ओरिजिन पे खड़े होके देख रहा हूं। सिमिलरली अगर मैं दूसरा वाला केस बात करूं, position of B, position of B का मतलब है कि हम ऑब्जेक्ट बी को देख रहे हैं और ऑब्जर्वर कौन है? ओरिजिन है। सिमिलरली अब इसका मतलब बताओ, पोजीशन ऑफ ए मतलब ऑब्जेक्ट कौन है?
B. A.
A.
Position of A, किसकी पोजीशन देख रहे हैं हम? ए की पोजीशन देख रहे हैं ना, तो इस केस में ए क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा।
Object.
और कौन, किसके टर्म्स में, किसके रिस्पेक्ट में देख रहा हूं मैं? बी के रिस्पेक्ट में देख रहा हूं, तो बी मेरा क्या बन जाएगा? ऑब्जर्वर बन जाएगा। तो हमेशा याद रखना, हमेशा ऑब्जेक्ट माइनस ऑब्जर्वर होता है, हमेशा ऑब्जेक्ट माइनस ऑब्जर्वर होता है। तो इसमें मैं क्या लिखूंगा, इसको X A minus X B लिखूंगा। सिमिलरली अब कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए बताने में। अगर मैं आपसे बोलूं position of B with respect to A, तो सबसे पहले तो मेरे को ये बताना कि कौन इसमें ऑब्जेक्ट है और कौन ऑब्जर्वर है।
Object B.
Object B, observer A.
Position of B की देख रहे हैं तो बी ऑब्जेक्ट है और ए ऑब्जर्वर है, तो इसमें लिखूंगा X B minus X A.
X A.
तो नेक्स्ट स्लाइड पे लिख रहा हूं, चेक करो ये चीज समझ में आई या नहीं आई। X A B, X A B का मतलब होता है position of A with respect to B, तो इसका फॉर्मूला होगा X A minus X B. Similarly अगर मैं एक्स बी ए लिख रहा हूं तो इसका मतलब होता है position of B with respect to A, और इसको हम लिखते हैं X B minus X A. अगर अब तुम दोनों फॉर्मूले को कंपेयर करो, इक्वेशन वन को और इक्वेशन टू को कंपेयर करो, तो मेरे को एक चीज साफ समझ में आ रही है कि एक्स ए बी की जो वैल्यू है और एक्स बी ए की जो वैल्यू है वो वैल्यू तो हमेशा क्या रहेगी? सेम रहेगी।
Same.
बस डिफरेंस क्या होगा? डिफरेंस होगा डायरेक्शन में। तो इन दोनों की डायरेक्शन बस अपोजिट आएगी। क्या यहाँ तक की चीजें बिल्कुल क्लियर हैं?
Yes sir.
Yes sir.
बढ़िया। तो ये अगर मैं डिस्प्लेसमेंट के बारे में, पोजीशन के बारे में कह रहा हूं, इसको मैं टाइम से डिफरेंशिएट कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा मेरे पास?
वेलोसिटी.
वेलोसिटी। और अगर मैं वेलोसिटी को भी टाइम के साथ डिफरेंशिएट कर दूं तो क्या मिल जाएगा?
Acceleration.
एक्सेलरेशन। बिल्कुल बढ़िया। बस यहां तक का लिख के छोड़ दो और चेक करके बता देना, कोई दिक्कत हो तो पूछ लो। यार देखो मैं आपको एक चीज कह रहा हूं, मैं खुद थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूं। क्यों चल रहा हूं? क्योंकि मुझे मेरे हिसाब से यही लग रहा है कि आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। तो अगर किसी को भी एक परसेंट भी कोई डाउट हो तो पूछते रहना बीच बीच में, ये मत सोचना कि मैं रिपीट नहीं करूंगा, बिल्कुल दसियों बार रिपीट कर दूंगा।
सर लिख लिया।
लिख लिया तो चलो आज के लिए इतना ही भैया, एंजॉय करो। हाँ शिवानी पूछो क्या डाउट है?
सर लास्ट स्लाइड शो कर दो।
लास्ट स्लाइड, हाँ बिल्कुल ये लो।
Thank you sir.
Okay Komal and Rajveer कौन सा पार्ट रिपीट करना है?